Hey guys, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pakistan में Demand for Sindhudesh के बारे में। किस तरीके से बहुत सारे ग्रुप्स आज भी pakistan में चाहते हैं कि सिंध एक अलग से देश बने, सिंध के लोगों का एक देश। ना कुछ ही दिन पहले क्या है कि सिंध में एक छोटा सा टाउन है, वहां पर प्रोटेस्ट निकले और प्रोटेस्ट करने का जो तरीका था लोगों का वो बहुत ही इनोवेटिव था। इन्होंने यहाँ पर दुनिया भर के वर्ल्ड लीडर्स की फोटो शोकेस करी, including the Indian prime minister, और ये कहा कि हम चाहते हैं कि पूरी दुनिया मिलकर हेल्प करें हमको और हम आज़ादी दिलवाएं Sindhudesh को फ्रॉम pakistan. यहाँ पे आप देखेंगे इसकी काफ़ी वीडियोस आपको मिलेगी ऑनलाइन और इस टाइप की रैली, इस टाइप की प्रो Sindhudesh रैली pakistan में कई सालों से नहीं देखी गई। और सिंध बाय the way यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है हमारा प्यारा भारत यहाँ पर, और यहाँ पे आप देखेंगे pakistan है और यहाँ पर ये है सिंध। सिंध एक प्रोविंस है pakistan का और यहाँ पर आपको मिलेगी इनकी एक बहुत ही फेमस सिटी कराची। और सिंध की जो टोटल आबादी है ये है करीब चार करोड़ अस्सी लाख। और ऑब्वियसली सिंध pakistan में अकेला प्रोविंस नहीं है जहाँ पे बहुत से लोग चाहते हैं फ्रीडम। एक और प्रोविंस है बलूचिस्तान, इसके बारे में आपने काफ़ी बार सुना होगा। इसकी आबादी काफ़ी कम है सिंध से, इवन दो साइज़ के हिसाब से सिंध से काफ़ी बड़ा है। बलूचिस्तान की आबादी है करीब एक करोड़ पच्चीस लाख। और ओवर द ईयर्स यहाँ पर भी बहुत कोशिशें हुई हैं इंडिपेंडेंस की, मगर पाकिस्तानी आर्मी ने ब्रूटल तरीके से जो भी यहाँ पर इंडिपेंडेंस की मूवमेंट थी इसको सप्रेस कर दिया, इसको दबा दिया। और ये मैं नहीं कह रहा, यहाँ पे आप देखेंगे ये आर्टिकल है द गार्डियन का, ऑस्ट्रेलियन आर्टिकल है बाय एन ऑस्ट्रेलियन जर्नलिस्ट। यहाँ पे मैं इंडियन आर्टिकल्स दिखाऊंगा तो लगेगा कि as an Indian anti Pakistani बात बोल रहा हूँ यहाँ पे, मगर ये बात एक्सेप्टेड है वर्ल्ड वाइड, चाहे आप यूएस मीडिया देख लो, ब्रिटिश मीडिया, ऑस्ट्रेलियन मीडिया, के किडनैप, टॉर्चर, मर्डर बहुत ही बुरी तरीके से बलूचिस्तान में जो भी इंडिपेंडेंस मूवमेंट थी इसको क्रश कर दिया गया। आज भी मैं कहूँगा फिर भी कुछ लोग हैं जो वहाँ पे कोशिश कर रहे हैं कि बलूचिस्तान एक दिन आज़ाद हो, मगर ओवरऑल बलूचिस्तान में कई सालों तक देखा गया है कि इंटरनेट शटडाउन्स रहे हैं। ये नहीं कि इंटरनेट की स्पीड कम है, all together blanket internet shutdowns. Again Indian article नहीं है, this is an international news outlet और आर्टिकल भी लिखा है यहाँ पर शाह मीर बलोच ने। मगर मैं ये यहाँ पे मेंशन करूंगा कि जिस टाइप की क्रुएल्टी pakistan की मिलिट्री आर्मी ने दिखाई है ऑन बलूचिस्तान, वैसी क्रुएल्टी अभी के लिए इन्होंने सिंध पर नहीं दिखाई। इसका रीज़न क्या है? देखो रीज़न बहुत सारे हैं। पहला तो ये है कि बलूचिस्तान की फ्रीडम मूवमेंट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कंपेयर टू सिंध। आप अगर प्रोविंसेस के हिसाब से देखो तो pakistan में पांच मेजर प्रोविंस है। अ, सबसे ज़्यादा सामर्थ्यवान, सबसे ज़्यादा इनका रिच प्रोविंस है पंजाब। यहाँ पे आबादी भी सबसे ज़्यादा है। अ, जब भी सरकार के पास पैसा आता है फ्रॉम वर्ल्ड बैंक, सबसे पहले लोग कोशिश करते हैं कि पंजाब में वो पैसा खर्चा जाए। अ, बाकी जो प्रोविंसेज हैं इनके के पी के, उसके अलावा बलूचिस्तान, सिंध, यहाँ पे पैसा सरकार बहुत कम इन्वेस्ट करती है। और बलूचिस्तान तो मैं कहूँगा सबसे ज़्यादा निगलेक्टेड इनका एक प्रोविंस है। अ, यहाँ पर इलिटरेसी बहुत ज़्यादा है, स्कूल्स बहुत कम है, हॉस्पिटल्स बहुत ज़्यादा कम है। तो इस वजह से लोग भी यहाँ पर तंग आ चुके हैं पाकिस्तानी गवर्नमेंट से। वो भी चाहते हैं कि उनका खुद का एक, अ, कंट्री हो, मगर पाकिस्तानी आर्मी क्रुएल्टी यहाँ पर इसलिए दिखा पाती है क्योंकि बलूचिस्तान के लोगों की कोई इंटरनेशनल रिप्रेजेंटेशन इतनी है नहीं, इनके लोग इतने सामर्थ्यवान है नहीं। आपको यूके, यूएस में उतने बलूच नहीं मिलेंगे जितने आपको सिंधी मिलेंगे। सिंधी पॉपुलेशन फिर भी काफ़ी प्रॉस्परस है, काफ़ी मैं कहूँगा वेल कनेक्टेड है। तो कल को अगर मान लीजिए पाकिस्तानी आर्मी क्रुएल्टी दिखाने की कोशिश करती है सिंध प्रोविंस पर, तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट पे बहुत प्रेशर आएगा, ना सिर्फ यूएस यूके से, जो india में भी सिंधी लोग हैं, सिंधी एक एथनिसिटी है अपने आप में, वो भी इस पर प्रोटेस्ट करेंगे। तो इसलिए मैं कहूँगा बलूचिस्तान को लेकर जेन्युइनली बुरा लगता है, इन लोगों की कुछ आवाज़ नहीं थी, कुछ ये ज़्यादा कर नहीं पाए और इन पर बहुत ज़्यादा अत्याचार हुए हैं। खैर अगर हम बात करें सिंध की, अच्छा सिंध में जो अब रैली निकली है, क्या ये बहुत बड़ी रैली है? क्या हम सोच सकते हैं कि ऑल राइट सो अब इन द फ्यूचर सिंध में भी उस टाइप की फ्रीडम मूवमेंट स्टार्ट होगी जैसे कि शुरू हुई थी इन बलूचिस्तान? तो इसका आंसर है नहीं। सिंध में एक छोटा सा टाउन है सान के नाम से, वहाँ पर कुछ लोग इकट्ठा हुए हैं। ये टाउन भी बहुत छोटा है, हज़ारों के आसपास की आबादी है इसकी, और यहाँ पर कुछ लोग इकट्ठे हुए। इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि हम लोग pakistan का पार्ट नहीं बनना चाहते, और इन्होंने कमेमोरेट किया वन हंड्रेड एंड सेवन्थ बर्थ एनिवर्सरी को ऑफ जी एम सैयद। देखो जी एम सैयद सिंध के बहुत बड़े नेता हैं, इन्होंने सिंधी लोगों के कल्चर की बात करी। इन्होंने अपने जीवन में बार बार ये मुद्दा उठाया कि सिंधी लोगों का कल्चर डिस्टिंक्ट है, हम नहीं चाहते कि पूरे देश में एक ही भाषा हो, सिर्फ एक ही टाइप का कल्चर हो। और ओवरऑल पाकिस्तानी गवर्नमेंट की जो वन यूनिट पॉलिसी थी उसके ये बहुत ज़्यादा अगेंस्ट थी। और देखो जो उर्दू वाला एस्पेक्ट है कि पूरे pakistan में बस उर्दू यूज़ करेंगे, कोई पंजाबी भाषा नहीं, कोई सिंधी भाषा नहीं, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसकी वजह से बांग्लादेश pakistan से टूट गया था। हालांकि उसके और भी रीजंस थे, मगर उसमें एक बहुत ही बड़ा रीज़न ये था कि बंगाली लोगों ने, बांग्लादेश के लोगों ने कभी भी ये एक्सेप्ट नहीं किया कि वो भी उर्दू बोलेंगे जस्ट लाइक वेस्ट pakistan. तो जो सोच थी जी एम सैयद के, जो इनके विचार थे, ये आज भी जिंदा है इन जय सिंध मुताहिदा महज में। ये ग्रुप आज भी कोशिश करता है कि सिंध में कहीं ना कहीं कुछ रैली हो, लोग इकट्ठा हो। आज भी बात करें फ्रीडम के बारे में कि सिंधी लोगों की अलग एक आइडेंटिटी है और उसको मिटाया जा रहा है। आखिरी बार ये एक बहुत ही बड़ी रैली ऑर्गेनाइज कर पाए थे 2012 में, ये थी Sindhudesh रैली। ये देखकर पाकिस्तानी मिलिट्री ऑलमोस्ट डर ही गई थी, उनको डर ये लग रहा था कि जो बलूचिस्तान में किया वही सिंध में करना पड़ेगा। मगर इन्होंने धीरे धीरे जो ये ग्रुप्स हैं इनको इंटरनली तोड़कर डिविजन्स क्रिएट करके जो Sindhudesh की मूवमेंट है इन सिंध, इसको काफ़ी हद तक सप्रेस कर दिया। और फिर हाल ही में हमने देखा है कि 2020 में बहुत सारे जो ग्रुप्स हैं, जय सिंध, कौमी महज, अरेसर ग्रुप, Sindhudesh लिबरेशन आर्मी, Sindhudesh Revolutionary Army, इन सबको भी पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने कर दिया बैन। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि ऑल राइट सो इन सबको बैन क्यों किया जब इनकी इतनी फॉलोइंग नहीं है?
देखिए, फॉलोइंग इनकी थोड़ी बहुत कम हो, मगर फिर भी ये अपनी रेजिस्टेंस महसूस करवाने की कोशिश करते हैं। और पिछले साल हमने देखा है कि 2020 में 10 टेरर अटैक्स हुए हैं, pakistan की लैंग्वेज में आप कह लीजिए टेरर अटैक्स हुए हैं सिंधी सेपरेटिस्ट द्वारा विद इन सिंध, और इसमें कई पाकिस्तानी भी मारे गए। अब पाकिस्तानी मरे हैं वो इनके लिए इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, मगर सबसे बड़ी इनके लिए प्रॉब्लम है जब चाइनीज सिटीजन्स को टारगेट किया जाता है। चाइना आप कह सकते हैं अकेला सहारा है pakistan का आज के समय दुनिया में। इनके रिलेशंस यूएस के साथ खराब हो चुके हैं, Saudi Arabia, UAE, Pakistan has put all their eggs in China's basket. और जो ये प्रो Sindhudesh ग्रुप हैं, इन्होंने इन द पास्ट काफी बार क्या किया है कि जो चाइनीज नेशनल्स होते हैं सिंध में, इन पे अटैक किया है। तो ये देखते हुए अब पाकिस्तानी आर्मी और ज़्यादा हार्श और ज़्यादा कड़ी हो रही है और ज़्यादा ब्रूटल क्रैकडाउन कर रही है इन पर्टिकुलर ग्रुप्स का जो बात करते हैं Sindhudesh के कॉन्सेप्ट की। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि ये सब जो मूवमेंट्स है pakistan में, सिंध कौमी महाज है और इन लोगों का झंडा भी है और ये ओपनली डिमांड करते हैं फ्रीडम, क्या इसको सपोर्ट करना चाहिए india को? देखो, ये डिपेंड करता है भारत सरकार की पॉलिसी पर। हाल ही में हमने देखा है कि पहली बार कई सालों में बलूचिस्तान का इशू थोड़ा बहुत डिस्कस किया गया india में, वेराज आप अगर pakistan में देखो तो कश्मीर का जो इशू है और india के जो बाकी रीजन्स हैं उनका इशू वो बहुत डिस्कस करते हैं, ऑलमोस्ट ऑब्सेशन है वहाँ पर। मगर india ना यूएन में या फिर किसी और जगह पर इन बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रीडम मूवमेंट्स को सपोर्ट करता है, ना इसकी बात करता है। तो india को कहीं ना कहीं यहाँ पे सोचना होगा कि जिस तरीके से pakistan india पर प्रेशर डालने की कोशिश करता है at UN international forums because of Kashmir, at least हम pakistan में जो इनकी आर्मी कर रही है अपने सिटीजन्स के साथ इन बलूचिस्तान, इन सिंध, इस बात को हाईलाइट करें और ये इशू उठाएं ह्यूमन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में कि किस तरीके से pakistan अपने ही देश में ये जो फ्रीडम मूवमेंट्स है इसको क्रश करने की कोशिश कर रहा है। और इस टॉपिक के बारे में आपका क्या ओपिनियन है, आप क्या सोचते हैं, आप शेयर करिएगा in the comment section below. ये है अंत इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.